अपनी मन की बात की कारिकम के शुरुवात करेंगे महाशीव का महिना उत्सव अरुलास का महिना चंद्रियान की सफलता ने उत्सव के इस माहुल को कई गुना बढ़ा दिया है चंद्रियान को चंद्रमा पर पहुँचे तीन दिन से ज़्यादा का समय हो रहा है इस सफलता इतनी बड़ी है कि इसकी जितनी चर्चा की जाएं वो कम है जब आज आप से बात कर रहा हूँ देख पुरानी मेरी कविता की कुछ पंग्तिय याद आ रही है आसमान में सिर उठा कर घने बादलों को चीर कर रोशनी का संकल पले अभी तो सूरजूगा है हर मुश्किर को पार कर गोर अंधेरे को मिटाने अभी तो सूरजूगा है आसमान में सर उठा कर घने बादलों को चीर कर अभी तो सूरजूगा है मेरे परिवार जन 23 अगस्त को भारप ने और भारप के चंद्रियान ने ये साबित कर दिया है कि संकल्प के कुछ सूरज चांद पर भी उगते हैं मीशन चंद्रियान नई भारत के उस स्पिरित का प्रतिक बन गया है जो हर हाल में जीतना चाहता है और हर हाल में जीतना जानता भी है साथियों इस मीशन का एक पक्ष ऐसा भी रहा जिसकी आज मैं आप सब के साथ विशेश तोर पर चर्चा करना चाहता हूँ आपको याद होगा इस बार मैंने लाल के लिए से कहा है कि हमें विमेन लेज डेवलेप्मेंट को राष्ट्रिय चरित्र के रूप में ससक्त करना है जहां महिला शक्ति का सामर्थ जुड़ जाता है वहां असंभो को भी संभो बनाया जा सकता है भारत का मिशन चंद्रयान नारिख शक्ति का भी जीवंत उदाहरन है इस पूरे मिशन में अनेको विमेन साइन्टिस्ट और इंजिनियर्स सीज़े तोर पर जुड़ी रही है इन्होंने अलग-अलग सिस्टिम्स के प्रोजेक्ट डायरेक्टर, प्रोजेक्ट मैनेजर ऐसे कई एहम जिम्मेदारिया समाली हैं भारत की बेटियां अब अनन्त समझे जाने वाले अंतरिक्ष को भी चुनावती दे रही हैं किसी देश की बेटियां जब इतनी आकांशी हो जाए तो उसे उस देश को बिक्सित बनने से भरा कौन रोग सकता है साथियों हमने इतनी उँची उडान इसलिए पुरी की है क्योंकि आज हमारे सपने भी बड़े हैं और हमारे प्रयास भी बड़े हैं चंद्रयान तीन की सफलता में हमारे वैज्यानिकों के साथ ही दूसरे सेक्टर्स की भी एहम भूमिका रही है तमाम पार्ट्स और तक्नीकी जरुतों को फुरा करने में कितने ही देश वाशियों ने उगदान दिया है जब सब का प्रयास लगा तो सफलता भी मिली यही चंद्रयान तीन की सबसे बड़ी सफलता है मैं कामना करता हूँ कि आगे भी हमारा स्पेस सेक्टर सबका प्रयास से ऐसी ही अंगिनत सफरताएं हासिल करेगा मेरे परिवार जनों सितंबर का महना भारत के सामर्त का साक्षी बनने जा रहा है अगले महने होने जा रही जी ट्वेंटी लीडर समिट की लिए भारत पुरी तरफ से तयार है इस आयोजन में भाग लेने के लिए 40 देशों के राष्टाद्यक्ष और अनेक ग्लोबल और्विनेज़ेसंस राजदानी दिल्ली आ रहे हैं जी ट्वेंटी समिट की इतिहास में ये अब तक की सबसे बड़ी भागेदारी होगी अपनी प्रेसिदेंसी के दोरां भारत ने जी ट्वेंटी को और ज्यादा इंक्लूजिव फॉरम बनाया है भारत के निमंत्रण पर ही आफ्रिकन यूनियन भी जी ट्वेंटी से जुड़ी और आफ्रिका के लोगों की आवाज दुनिया के इस अहम प्लेट्वर्म तक पहुंची साथियों पिछले साल बाली में भारत को जी ट्वेंटी की अधिक्स्ता मिलने के बाद से अब तक इतना कुछ हुआ है जो हमें गर्व से भर देता है दिल्ली में बड़े-बड़े कारेकर्मों की परंपरा से हट कर हम इसे देश के अलग-अलग शहरों में ले गए देश के साथ शहरों में इससे जुड़ी करीब-करीब 200 बैठकों का आयोजन किया गया जी-ट्वेंटी डेलिगेट्स जहां भी गए बहां लोगों ने गर्म जोसित हैं का स्वावित किया ये डेलिगेट्स हमारे देश की डाइवर्सिटी देखकर हमारी वाइबरन डेमुकरसी देखकर बहुत ही प्रभावित हुए उन्हें ये भी एसास हुआ कि भावित में कितनी सारी संभावनाएं हैं जी-ट्वेंटी की हमारे प्रसिडेंसी पीपल्स प्रसिडेंसी है जिसमें जन भागिदारी की भावना सबसे आगे है जी-ट्वेंटी की जो ग्यार एंगेजमेंट गूप्स थे उनमें एकडेमिया, सिविल सोसाइटी, युवा, महिलाएं, हवारे सांसद, एंटरप्रिनर्स और अर्बन एड्मिस्ट्रेशन से जुड़े लोगों ने एहें भूमी का निभाई इसे लेकर देश भर में जो आयोजन हो रहे हैं, उनसे किसी ने किसी रूप से डेड़ करोड से अधिक लोग जुड़े हैं जन भागीदारी के हमारी स्कोशिस में एक ही नहीं, बलकि दो-दो विश्वे रेकॉर्ड भी बन गये हैं बारानसी में हुई G20 क्वीज में आठ सो स्कुलों के सवालाख स्टूडेंट्स की भागीदारी एक नहाया विश्वे रेकॉर्ड बन गया वहीं लंबानी कारीगरों ने भी कमाल कर दिया चार सो पचास कारीगरों ने करीब अठारा सो यूनिक पैचिज का आश्यर जेनक कलेक्शन बनाकर अपने हूनर और क्राफ्ट्समेंट्सिप का परिचे दिया है जी ट्विंटी में आई हर प्रतिरिदी हमारे देश की आर्टिस्टिक डाइवर्सिटी को देख कर भी बहुत हहरान हुई ऐसा ही एक शांदार कारकम सूरत में आविजित किया गया वहां हुए साड़ी वकाथोन में 15 राज्यों की 15,000 महलाओं ने हिसा लिया इस कारकम से सूरत की टेक्स्टाइल इंडस्टिक को तो बढ़ावा मिला ही वोकल फ़र लोकल को भी बल मिला और लोकल के लिए ग्लोबल होने का रास्ता भी बना स्रीनगर में G20 की बैठक के बाद कश्मीर के परियतकों की संख्या में भारी बढ़ोत्री देखी जा रही है मैं सभी देश वास्यों को कहूंगा कि आईए मिलकर G20 के सम्मेलन को सफल बनाए देश का मान बढ़ाए मेरे परिवार जनो मन की बात के एपिसोड में हम अपनी यूआ पीडी के सामर्थ की चर्चा अक्सर करते रहते हैं आज खेल कुद एक ऐसा क्षेत्र है जहां हमारे यूआ निरंतर नई सफलताए हासिल कर रहे है मैं आज मन की बात में एक ऐसे टूर्नामेंट की बात करूँगा जहां हाली में हमारे खेलाडियों ने देश का परचम लहराया है कुछी दिनों पहले चीन में वर्ल उनिवर्सिटी गेम्स हुए थे इन खेलों में इस बार भारत की बेस्ट एवर परफार्मंस रही है हमारे खेलाडियों ने कुल 26 पदक जीते दिन में से 11 गोल्ड मेडल थे आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि 1959 से लेकर अब तक जीतने वर्ल उनिवर्सिटी गेम्स हुए हैं उनमें जीते सभी मेडल्स को जोड़ दे तो भी यह संख्या 18 तक ही पहुंचती है इतने दसकों में सिर्फ 18 जब कि इस बार हमारे खेलाडियों ने 26 मेडल जीत लिए इसलिए वर्ल उनिवर्सिटी गेम्स में मेडल जीतने वाले कुछ युवां खेलाडी विद्यार थी इस समय फोन लाइन पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं मैं सबसे पहले इनके बारे में आपको बता दूँ यूपी की रहने वाली प्रगती ने आर्चरी में मेडल जीता है असम के रहने वाले अमलान ने एथलेटिक्स में मेडल जीता है यूपी की रहने वाली प्रेंका ने रेस वाक में मेडल जीता है महरास्टे के रहने वाली अभी दन्याने शूटिंग में मिडल जीता है मेरे पहरे युवाखि लाडियों नमस्कार मुझे आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है मैं सबसे पहले भारत की उनिवर्सिटीज में से सिलेक की गई टीम आप लोगों ने जो भारत का नाम रोशन किया है इसलिए मैं आप सब को बढ़ाई देता हूँ आपने वर्ल युनिवर्सिटीज में अपने प्रदर्शन से हर देशवाजी का सिर गर्व से उंचा कर दिया है तो सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ प्रगेदी मैं इस बाचीत के सुरुवात आप से कर रहा हूँ आप सबसे पहले मुझे बताईए कि दो मेडल जीतने के बाद आप जो मियां से गई तब यह सोचा था क्या और इतना बड़ा वीजे प्राफ्त किया तो मैसूस क्या हो रहा है बहुत फ्राउड फील्ड कर दे थी मैं मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि मैं अपने देश का जंड़ा इतना उंचा लहरा के आई हूँ एक बार तो ठीक है गोल्ड फाइट में पहुंचे थे उसको लूज किया था तो रिग्रेट हो रहा था पर दूसरी बार यही था दिमाग में कि अब कुछ हो जाए इसको नीचे नहीं जाने देना है इसको हर हाल में सबस्वें उचा नहरा के ही आना है जब हम फाइट को लास्ट में जीते थे तो वहीं पोडियम पे हम लोग ने बहुत अच्छे से सेलिबरेट किया था वो मोमेंट बहुत अच्छा था इतना प्राउट फील हो रहा था कि मतलब हिसाब नहीं था उसका प्रगेति आपको तो फीजिकली बहुत बड़े प्राब्लम आये थे उसमें साब उभर करके आई यह अपने अपमें देश के नौजवानों के लिए बड़ा इस्पारिंग है क्या हुआ था आपको पांच मुई 2020 में मुझे से ब्रेन हैमरेज हुआ था मैं वेंटेलेटर पे टी कुछ कन्फरमेशन नहीं थी कि मैं बचूंगे कि नहीं और बची तो कैसे बचूंगे बच इतना था कि हाँ मुझे इम अंदर से हिम्मत थी कि मैंने जाना है वापिस ग्राउंड पर खड़े हुना है आरो चलाने में को मेरी जिंदगी बचाई है जो सबसे बड़ा हाथ बगवान का उसके बाद डॉक्टर का फिर आर्चरी का हमारे साथ अमलान भी है अमलान जरा बताईए आपकी अथलेटिक्स के परती इतनी जादा रूची कैसे डिवलफ की नमस्कार अथलेटिक्स के परती तो पहले उतनी रूची नहीं थी पहले हम सुब बल में से जादा बट कैसे जैसे मेरे भाई का इक दोस है तो उन्होंने मिर को बोला कि कि हमलान तो घुम्हे अथलेटिक्स के परती तो पहले हमलान जरा पटाईए ज्यादा अतर प्रैक्टिस कहां की? ज्यादा अतर मैं हैजराबाद में साहिरे भी सर के अंडर प्रेज उसके बाद में बुने के में शिफ्ट उजर तो उधर से मेरा प्रोफिशनली स्टार्ट हुआ सर अच्छा हमारे साथ प्रियंका भी है आप 20 किलोमेटर रेस वॉक टीम का हिस्सा थी सारा देश आज आपको सुन रहा है और वेई स्पोर्ट के बारे में जानना चाहते है आप यह बताईए कि इसके लिए किस तरह किस किल की जरुत होती है और आपकी कहरी तहां कहां से कहां पहुँची मेरे जैसे इवैंट में मतलब काफी टوफ है क्योंकि हमारे पाच जज़ खड़े होते हैं अगर हम भाग दिये तो भी वो हमें निकाल देंगे या फिर थोड़ा रोड से अगर हम उठ जाते है तो भी वो हमें निकाल देटें या फिर हमने नी बेंड किया तो भी हमें निकाल देते हैं और मेरे को तो वर्निंग भी दो आगी कि उसके बाद मैंने अपनी स्पीड पर इतना कंट्रोल किया कि कही ना कही मुझे टीम मैडल का इटलिस यहां से जीतना ही है क्योंकि डेस के लिए यहां पे आया है और हमें खालियात यहां से नहीं जाना है और पिता जी भाई बगर सब ठीक है हाँ जी सर सब बढ़िया है मैं तो सब को बताते हूं कि आप बदलब इतना मोटिवेट करते हैं हम लोग को सच में सर बहुत अच्छा लग रहा है कि वर्ल्ड इनिवस्टी जैसे केल्स को इंडिया में इतना पूछा भी नहीं जाता है लेकिन अब इतना सब्पोर्ट मिला आना इस गेम में भी मतलब हम ट्वीट भी देख रहे हैं कि हर कोई ट्वीट कर रहा है कि हमने इतने मैडल जीते हैं कि अलम्पिक्स की तरह इसको भी इतना बड़ावा मिल रहा है चलिए प्रेन का मेरी तरब से बढ़ाई है आपके बड़ा नाम रोशन किया है आईए हम अभी दन्ये से बात करते हैं नमस्ते सर बताईए अपने विशे में सर मैं प्रापर कुलापूर महराष्टर से हूँ मैं शूटिंग में 25 मिटर स्पोर्ट स्पिस्टिल और 10 मिटर एड पिस्टिल दोने इवेंट करती हूँ मेरे माता पिता दोनों एक हाई स्कूल टीचर है उमने दो हजर पंदरा में शूटिंग स्टार्ट किया शूटिंग स्टार्ट किया तब कुलापूर में उतनी फासिलिटीज ने जाते गी बस से ट्रावल करके मेरेट वडगा उसे कुलापूर जाने के लिए डेट गंटा लगता है तो वापस आने के लिए डेट गंटा और चार गंटे के ट्रेनिंग तो ऐसे 6-7 गंटे तो आने जाने में और ट्रेनिंग में जाते थे तो मेरी स्कूल भी मिस होती थी तो फिर मुमी पापा ने बोला कि बेटा एक काम करो हम आपको साइटेड सेंडे को लेके जाएंगे शूटिंग रेंज के लिए और बाकी टाइम आप दूसरे गेम्स करो तो मैं बहुत सारे गेम्स कर दी थी बच्चपन में क्यूंकि मेरे मुमी पापा को दोनों को खेल में काफी रूची थी लेकिन वो कुछ कर नहीं पाया फाइनेंशल सपोर्ट उतना नहीं था और उतनी जानकारी भी नहीं थी इसलिए मेरी माता जी का बड़ा सपना था कि देश को रिप्रेजन करना चाहिए और फिर देश के लिए मेडल भी जीतना चाहिए तो मैं उनकी ड्रीम कमरेट करने के लिए बच्चपन से काफी खेल कुद में रूची लेती थी और फिर मैंने टाइकॉंदो भी किया है उसमें भी ब्लाक बेल्ट हूँ और बॉक्सिंग जुदो और फेंसिंग और डिस्कस थ्रो इसे बहुत सारे गेम करके फिर मैं 2015 में शूटिंग में आगई फिर दो-तीन साल मैंने बहुत स्विल किया और फिर्स्टाइब मेरा युनिवर्सिटी सैंपियंशिप तिले मलेशिया सेलेक्शन हो गया और उसमें मेरा ब्रॉंज मेडल आया तो उदर से अक्चुली मुझे पोश मिला फिर मेरे स्कूल ने मेरे लिए एक शूटिंग रेंज बनवाई फिर मैं उदर ट्रेनिंग कर दी थी और फिर उन्होंने मुझे पूर्णे बेज दिया ट्रेनिंग करने के लिए तो यहाँ पे गगन नारंग स्पोर्ट सांडेशन है गन फर ग्लोरी तो मैं उसी के अंदर ट्रेनिंग कर रही हूँ अभी गन सर ने मुझे काफी सपोर्ट किया और मेरे गेम के लिए बढ़ावा दिया अज़ आप चारों अमद से कुछ कहना चाहते हो तो मैं सुनना चाहूंगा प्रगती हो, अमलान हो, प्रेंका हो, अभिधन्या हो अब सब मेरे साथ जुड़े हूए है तो कुछ कहना चाहते हैं तो मैं जुरूर सुनूंगा पर मेरा एक सवाल है सर जी आपको सबसे अच्छा स्पोर्ट अंसल लगता है सर खेल की दुनिया में भारत को बहुत खिलना चाहिए और इसलिए मैं इन चीजों को बहुत बढ़ावा दे रहा हूँ लेकिन होकी, फुटबॉल, कबड़ी, खोखो यह हमारी धर्ती से जुड़े हुए खेल है इसमें तो हमने कभी पीशे ने रहना चाहिए और मैं देख रहा हूँ कि आर्चरी में हमारे लोग अच्छा कर रहे हैं शूटिंग में अच्छा कर रहे हैं और दूसरा मैं देख रहा हूँ कि हमारे यूथ में और इवन परिवारों में भी खेल के परतिय पहले जो भाव था वो नहीं है पहले तो बच्चा खेलने जाता हो तो रोकते थे, अब बहुत बड़ा बड़ा है और आप लोगों ने जो सक्सेस लेते आ रहे हैं वो सभी परिवारों को मोटिवेट करती हैं, हर खेल में जहां भी हमारे बच्चे जा रहे हैं, कुछ नो कुछ देश के लिए करके आते हैं, और ये खबरे आज देश में मुपता से दिखाई भी जाती हैं, बताई जाती हैं, स्कूल कॉलेज में चर्चा में भी रहती हैं, चलिए मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत बदाई, बहुत सुखा मना हैं, दन्यवार जी, नश्कार, मे प्रयाफ ने हर गर्द तिरंगा भियान को वास्तों में हर मन तिरंगा भियान बना दिया। इस अभियान के जोरान कई रिकॉर्ड भी बढ़ें। देश वास्यों ने करोड़ों की संख्या में तिरंगें खरीदें। देड़ लाग पोस्ट आफिसेस के जरी है, करीब डेड़ करोड तिरंगी बेचे गए, इससे हमारे कामगारों की, बुनकरों की और खासकर महिलाओं की सैक्डो करोड रुपिय का आई भी हुई है। तिरंगे के साथ सेलफी पोस्ट करने में भी इस बार देश वास्यों ने नया रिकॉर्ड बना दिया। पिछले साल 15 अगस तक करीब 5 करोड देश वास्यों ने तिरंगे के साथ सेलफी पोस्ट की थी। इत्सान ये संख्या दस करोड को भी पार कर गई है। साथियों इस समय देश में मेरी माटी मेरा देश देश भक्ती की भावना को उजाल कर करने वारा अभियान जोरो पर है। सितंबर के महने में देश के गाउं गाउं में हर घर से मिट्टी जमा करने का अभियान चलेगा। देश की पवित्र मिट्टी हजारों अमरित कलस में जमा की जाएगी। अक्तुबर के अंत में हजारों अमरित कलस यात्रा के साथ देश की राजदनी दिल्ली पहुचेंगे। इस मिट्टी से ही अम्रित वाटी का किर्मान होगा। मुझे परिवार जनों इस बार मुझे कई पत्र संस्कृत भाषा में मिले हैं। इसकी वज़े ये हैं कि सावन मास की पुर्णिमा इस तीथी को विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है। सरवेव्य विश्व संस्कृत दिवसस्य हार्द शुकामना। आप सभी को विश्व संस्कृत दिवस की बहुत बहुत बधाई। हम सब जानते हैं कि संस्कृत दुनिया की सबसे प्राचिन भाषाओं में से एक है, इसे कई आधुनिक भाषाओं की जन्नी भी कहा जाता है, संस्कृत अपनी प्राचिन का के साथ साथ, अपनी वेग्णियानिक्ता और आकरण के लिए भी जानी जाती है, भारत का कितना ही प् योग, हाईरुवेद, और फिलोसफी जैसे विश्यों पर रिसर्च करने वाले लोग अब जादा से जादा संस्कृत सिख रहे हैं, कई समस्तान भी इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जैसे की संस्कृत प्रमोशन फांडेशन, संस्कृत फर योग, संस्कृत फर आयरुवेद, और संस्कृत फर बुद्धिजम, जैसे कई कूर्सिस करवाता है, संस्कृत भारती, लोगों को संस्कृत सिखाने का भ्यान चलाती हैं, इसमें आप दस दिन के संस्कृत संभाशन शिवीर में भाग ले सकते हैं, मुझे खुशी है, कि आज लोगों में संस्क संस्कृत को लेकर जागरुकता और घर्वता भाव बढ़ा है, इसके पीछे बीते वर्षों में देश का विशेश योगदान भी है, जैसे तीन संस्कृत डिम्न उनिवर्सिटिज को 2020 में सेंटर उनिवर्सिटिज बनाया गया, अलग-अलग शहरों में संस्कृत विश्व विध्यालेंगों के कई कॉलेज और संस्तान भी चल रहे हैं, IIT और IIM जैसे संस्तानों में संस्कृत केंद्र काफी पॉपिलर हो रहे हैं, साथ अक्सर आपने एक बात जरूर अनुभो की होगी, जडों से जूडने की, हमारी संस्कृति से जूडने की, हमारी परंपरा का बहुत बड़ा स्वसक्त माध्यम होती हैं हमारी मात्र भाषा, जब हम अपनी मात्र भाषा से जूडते हैं, तो हम सहज रुप से अपनी संस्कृति से जूड जाते हैं, अपने संस्कारों से जूड जाते हैं, अपनी परंपरा से जूड जाते हैं, अपने चीर पुरातन भ अभव्य वैभव से जूड़ जाते हैं ऐसे ही भारत की एक और मात्रु भाषा है गवरोव शाली तेलुगु भाषा 29 अगस्त तेलुगु दिवस मनाया जाएगा अंद्री की तेलुगु भाषा दिनोत्सव शुभा कांशलू आप सभी को तेलुगु दिवस की बहुत बहु संस्कृति के कई अनुमोल रत्न छिपे हैं तेलुगु की इस विरासत का लाव पूरे देश को मिले इसके लिए कई प्रहास भी किये जा रहे हैं मेरे परिवार जनो मन की बात के कई एपिसोर्स में हमने टूरिजम पर बात की है चीजों या स्थानों को साक्षात खुद देखना समझना और कुछ पल उनको जीना एक अलजभी अनुहों देता है कोई समंदर का कितना ही वर्णन कर दें लेकिर हम समंदर को देखे बिना उसकी विशालता महसुस नहीं कर सकते कोई हिमाले का कितना ही बखाल कर दें लेकिर हम हिमाले को देखे बिना उसकी सुंदरता का आकलन नहीं कर सकते इसलिए ही मैं अक्सर आप सभी से यागरह करता हूँ कि जब मोका मिले हमें अपने देश की ब्यूटी अपने देश की डाइवर्सिटी उसे जरूर देखने जाना चाहिए है अक्सर हम एक और बात भी देखते हैं हम बेले ही दुनिया का कोना कोना चान ले लेकिन अपने ही शहर या राज की कई बहतरी जगों और चीजों से अंजान होते हैं कई बार ऐसा होता है कि लोग अपने शहर के ही एतिहासिक स्तलों के बारे में जादा नहीं जानते ऐसा ही कुछ दनपाल जी के साथ हुआ दनपाल जी बैंगलूरू के ट्रांसपोर्ट आफिस में ड्राइवर का काम करते थे करिब 17 साल पहले उन्हें साइट सीन बिंग में जिम्मेदारी मिली थी इसे अब लोग बैंगलूरू दर्शिनी के नाम से जानते हैं दनपाल जी परियतकों को शहर के अलग-अलग परियतन सलो पर ले जाया करते थे एजी एक ट्रिप पर किसी टूरिस्ट ने उनसे पूछ लिया बैंगलूरू में टैंक को सेंकी टैंक क्यों कहा जाता है उन्हें बहुत ही खराब लगा कि उन्हें इसका जवाब पता नहीं था ऐसे में उन्होंने खुद की जानकरी बढ़ाने पर फोकस किया अपनी विरासत को जानने के इस जुनून में उन्हें अनेक पत्थर और सिरालेक मिले इस काम में धनपाल जी का मन ऐसा रमा कि उन्होंने एपी ग्राफी यानि शिलालेकों से जुड़े विशे में डिप्लोमा भी कर लिया हाना कि अब वे रेटायर हो चुके हैं लेकिन बैंगलूरू के इतिहास खंगालने का उनका साउक अब भी बरकरार है साथियों मुझे ब्रायन डी खारप्रन के बारे में बताते हुए बेहत खुशी हो रही है ये मेघाले के रहने वाले हैं और उनकी स्पेलियो नौजी में गजब की दिल्चस्पी है सरल भासा में कहा जाए तो इसका मतलब है गुफाओं का अध्यान वर्षों पहले उनमें ये इंट्रेस तब जगा जब उन्होंने कई स्टोरी बुक्स पढ़ी 1964 में उन्होंने एक स्कूली शात्र के रूप में अपना पहला एक्ट्रोरेशन किया 1990 में उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर एक एसोशेशन की स्थाफना की और इसके जरिये मेघाले की अंजान गुफाओं के बारे में पता लगाना शुरू किया देखते ही देखते हुन्होंने अपनी टीम के साथ मेघाले की 1700 से ज़्यादा गुफाओं की खोज कर डाली और राज को बर्ल केव मैप पर ला दिया भारत के सबसे लंबी और गहरी गुफाओं में से कुछ मेघाले में मुझूद है ब्राइन जी और उनकी टीम ने केव फोना यानि गुफा के उन जीव जन्तों को भी डॉक्मेंट किया है जो दुनिया में और कहीं नहीं पाये जाते हैं मैं इस पूरी टीम के प्रयासों के सरहाना करता हूँ साथ ही मेरा ये आगर भी है कि आप मेघाले की गुफाओं में गुमने का प्लान जुरूर बनाए मेरे परिवार जनों आप सभी जानते हैं कि डेरी सेक्टर हमारे देश के सबसे इंपोर्टन सेक्टर में से एक है हमारी माताओं और बहनों के जीवन में बड़ा परिवर्तन लाने में तो इसकी बहुत अहम भूमिका रही है कुछी दिनों पहले मुझे गुजरात की बनाश डेरी के एक इंटरेस्टिंग इनिसेटिव के बारे में जानकारी मिली बनाश डेरी एशिया की सबसे बड़ी डेरी मानी जाती है यहां हर रोज आउसतन पच्चतर लाख लीटर दूद प्रोसस किया जाता है इसके बाद इसे दूसरे राज्यों में भी भीज़ा जाता है दूसरे राज्यों में यहां के दूद की समय पर डिलिवरी हो इसके लिए अभी तक टेंकर या फिल मिल्क टेनों का सहारा लिया जाता था लेकिन इसमें भी चुनोतिया कम नहीं थी एक तो यह कि लोडिंग और अनलोडिंग में समय बहुत लगता था और कई बार इसमें दूद भी खराब हो जाता था इस समस्या को दूर करने के लिए भारतिय रेलिवे ने एक नया प्रवग किया रेलिवे ने पालनपुर से न्यू रेवाडी तक ट्रक ओन ट्रेक की सुविदा शुरू की इसमें दूद के ट्रकों को सीधे ट्रेन पर चड़ा दिया जाता है यानि ट्रांस्पोर्ट्रेशन की भावत बड़ी दिकत इससे दूर हुई है ट्रक ओन ट्रेक सुविदा के नतीजे बहुत संतोस देने वाले रहे हैं पहले जिस दूद को पहुँचाने में 30 गंटे लग जाते थे वो अब आधे से भी कम समय में पहुँच रहा है आसान बना है साथियो कलेक्टिव एफर्स से आज हमारी डेरी भी आधुनिक सोच के साथ आगे बढ़ रही है बना अज डेरी ने परियावर्न समरक्षन की दिशा में भी किस तरह से कदम आगे बढ़ाया है इसका पता सीड़ बॉल ब्रुक्षार उपन अभियान से चलता है वारणसी मिल्क उनियन हमारे डेरी फार्मर्स के आए बढ़ाने के लिए मेन्योर मेनेजमेंट पर काम कर रही है करला की मराबार मिल्क उनियन डेरी का प्रहास भी बेहत अनुठा है ये पशों की बिमारियों के इलाज के लिए आरुवेदिक मेडिसिन विक्सितकन में जुटी है साथियों आज ऐसे बहुत से लोग हैं जो डेरी को अपना कर इसे डावर्जी भाई कर रहे हैं राज्यस्तान के कोटा में डेरी फार्म चला रहे अमन प्रिंसी के बारे में भी आपको जरूर जानना चाहिए उन्होंने डेरी के साथ बायो गेस पर भी फोकस किया और दो बायो गेस प्लांक लगाए इसे बिजली पर होने वाला उनका खर्च करीब सत्तर प्रतिशत कम हुआ है इनका ये प्रयास देश भर के डेरी फार्मर्स को प्रेरित करने वाला है आज कई बड़ी डेरी बायो गेस पर फोकस कर रही है इस प्रकार के Community Driven Value Edition बहुत कुछ साइथ करने वाले है मुझे विश्वास है कि देश भर में इस तरह के ट्रेंड्स निरंतर जारी रहेंगे मेरे परिवारजनों मन की बात में आज बस इतना ही अब त्योहारों का मौसम भी आही गया है आप सभी को रक्षावंधन की भी अग्रिम शुब कामना है पर वह उल्लास के समय हमें वोकल्फ और लोकल के मंतर को भी याद रखना है आत्मंदिर भर भारत की अभियान हर देश वासी का अपना अभियान है और जब त्योहार का माहूल है तो हम अपने आस्था के स्थलों और उसके आस्पाक्टे क्षेत्र को स्वच्चत तो रखना ही है लेकिन हमेशा के लिए अगली बार आपसे फिर मन की बात होगी कुछ नए विश्यों के साथ मिलेंगे हम देश वास्वा के कुछ नए प्रयास होगी